नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। Nta ugc net विषय हिंदी की हमारी तैयारियां चली हैं और इसके अंतर्गत हम अपनी जो छठी इकाई है हिंदी उपन्यास उसको पढ़ रहे हैं। इसमें हमने बहुत सारे उपन्यास अपने कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आपने अभी तक वो वाली हमारी वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर इकाई छः के नाम से जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है उसको जाकर देख सकते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे Shekhar ek jivani, जो सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी का उपन्यास है, उसके बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि अज्ञेय का जन्म कब हुआ और उनके बारे में थोड़ी सी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं कि कौन कौन सी उन्होंने हिंदी साहित्य को कृतियाँ प्रदान की है। तो देखिए, अज्ञेय का जो जन्म हुआ है वो हुआ है 1911 में और उनकी मृत्यु हुई है उन्नीस सौ सतासी में। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि 1911 में ही कुछ अन्य जो साहित्यकार हुए हैं उनका जन्म भी हुआ है जो 1911 में जन्मे हैं। तो कई बार प्रश्न इस तरीके से पूछ लिया जा सकता है कि कौन से जो है 1911 में जन्मे हैं, या इस तरीके से एक बार परीक्षा में पूछा गया था यूजीसी के एग्जाम में, ठीक है। तो देखिए, अज्ञेय 1911 में है और इनके साथ ही साथ जो नागार्जुन थे, देखिए जो प्रगतिवादी कवि थे या साहित्यकार थे, उनका जन्म भी 1911 में हुआ है। साथ ही साथ केदारनाथ अग्रवाल, ये भी प्रगतिवादी हैं, उनका जन्म भी कब हुआ है, 1911 में। जो शमशेर बहादुर सिंह हैं, देखिए चौथे, उनका जन्म भी कब हुआ है, 1911 में हुआ है। तो देखिए अज्ञेय के साथ तीन अन्य लोगों का जन्म भी 1911 में हुआ है। देखिए इसके बाद हम देख लेते हैं अज्ञेय के बारे में। इनका पूरा नाम सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय है। तो बहुत सारे लोगों को इनका पूरा नाम ही मालूम नहीं होता है, जो भी हिंदी के विद्यार्थी हैं, ये नाम हमें ज्ञात होना चाहिए कि इनका पूरा नाम क्या था, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। देखिए अज्ञेय जो इनको नाम दिया ये किसने दिया था, जैनेन्द्र जी ने दिया था। जब अज्ञेय को जो है अज्ञेय नाम इसलिए पड़ा क्योंकि अज्ञेय का मतलब क्या होता है, अज्ञात होता है। ये क्रांतिकारियों के साथ होते थे, बम बनाने का ये काम करते थे और उसी के चलते ये क्या थे, जेल हो गई थी इनके। और जेल में रहकर ही इन्होंने जो क्या लिखा था, जो Shekhar ek jivani है, वो भी कहानी कहीं ना कहीं ठीक वैसी ही है जैसे अंतिम दिनों में वो याद करता है शेखर अपने पूरे के पूरे जीवन को, है ना। तो जेल में रहने पर इनको क्या हुआ कि इनकी मुलाकात क्या किससे हुई है, जैनेन्द्र से, है ना। जैनेन्द्र इनको क्या कहते हैं कि आप उस नाम से लिखिए, अज्ञात नाम से लिख दो भाई, अज्ञेय के नाम से लिख दियो तो लिख दो। तो इसलिए जैनेन्द्र ने इनको क्या नाम दिया, अज्ञेय नाम दिया, ठीक है। इनका जो उपनाम अन्य नाम है देखिए वो है अज्ञेय कुट्टीचातन कठिन गद्य का प्रेत। तो कई बार परीक्षा में ये भी पूछा जाता है कि कुट्टीचातन और कठिन गद्य का प्रेत किसे कहा जाता है, तो वो भी अज्ञेय को ही कहा जाता है। इसके साथ आगे देखिए कि कितनी नावों में कितनी बार, 1967 में इनकी जो काव्य काव्य संग्रह है इनका, है ना, कितनी नावों में कितनी बार, और इस पर इन्हें 1978 में ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो देखिए सबसे बड़ा जो साहित्य के क्षेत्र में पुरस्कार है ज्ञानपीठ पुरस्कार, उससे इनको क्या किया गया है, सम्मानित किया गया 1978 में, लगभग 11 वर्षों बाद, है ना, कितनी नावों में कितनी बार पर।
उसके बाद आंगन के पार द्वार इनका जो अन्य काव्य संग्रह है 1961 में इन्होंने ये लिखा है और इस पर 1964 में इनको क्या मिला, साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला। तो देखिए अज्ञेय जो बहुमुखी प्रतिभा के धनी माने जाते हैं, ऐसी कोई भी विधा नहीं होगी साहित्य की, हिंदी साहित्य की, जिस पर इन्होंने अपनी लेखनी न उठाई हो। ठीक है, कवि, उपन्यासकार, कहानीकार, निबंधकार, आलोचक, इसके साथ ही साथ इनके यात्रा संस्मरण, इन्होंने यात्रा लिखी, यात्रा साहित्य लिखा, संस्मरण लिखा, डायरी शैली में इन्होंने कुछ एक रचनाएं लिखी हैं, है ना। तो मतलब कि कोई भी क्षेत्र इन्होंने ऐसा नहीं छोड़ा। नाटक लिखा इन्होंने, उत्तर प्रियदर्शी जो इनकी नाट्यकृति है, है ना। तो मतलब कि हर विधा में अज्ञेय ने क्या किया है, अपनी कलम को चलाया है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि ऐसा कोई भी क्षेत्र नहीं है जहाँ पर इन्होंने अपना जो लेखनी को नहीं उठाया। साथ ही साथ इन्होंने संपादन कार्य भी किया है, जो विशाल भारत और सैनिक जो इनकी पत्रिका है, इन, इनका इन्होंने क्या किया था, संपादन किया था। और उसके बाद उन्होंने प्रतीक पत्रिका भी निकाली थी। क्लियर है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं अज्ञेय के बारे में, हर एक विधा को इन्होंने टच किया हुआ है। ठीक है, और उसमें महारत इनको एक तरीके से हासिल है। देखिए इनकी जो डायरी है, कई बार इनको भी पूछा जाता है, भवंती, अंतरा, शाश्वती इत्यादि, तो ये तीन इनके डायरी भी हैं, है ना। चलिए अब हम देख लेते हैं Agyeya ke upnyas और उनका विषय। तो हमने पहले बात कर ली कि इन्होंने हर एक विधा को छुआ है। उपन्यास हालांकि इन्होंने तीन ही लिखे हैं। देखिए सबसे पहले इनका उपन्यास है Shekhar ek jivani, जो हमारे पाठ्यक्रम में शामिल है, जिसकी हम चर्चा अभी करेंगे। ठीक है, इसके दो भाग हैं। जो पहला भाग है उसका नाम क्या है, देखिए उसका नाम है उत्थान, जबकि दूसरा भाग है उसका संघर्ष। तो जो पहला भाग आया इसका 1941 में और दूसरा जो इसका भाग था वो 1944 में। तो देखिए इसमें क्या होता है, इन दोनों भागों में पहले तो शेखर के कैशोर्य जो किशोरावस्था है उसकी उसका वर्णन मिलता है, और जो दूसरा भाग है उसमें आता है जो शेखर है उसके युवावस्था या यौवनावस्था की जो मानसिक स्थितियां हैं उनका अंकन किया गया है अज्ञेय के द्वारा। तो देखिए दो भागों में है, 1941 1944। क्लियर है। आगे देखिए दूसरा जो उपन्यास है इनका वो है नदी के द्वीप, ये इन्होंने लिखा 1951 में, नदी के द्वीप 1951। इसमें कौन क्या चीज़ है देखिए, इसका जो विषय वस्तु है वो रेखा भुवन एवं गौरा की प्रेम कथा इसमें वर्णित है। और आखिरी जो इनका उपन्यास है अपने अपने अजनबी, ये इन्होंने लिखा है 1961 में। तो मृत्यु से इसमें साक्षात्कार की बात कही गई है। क्लियर है। तो देखिए इनके उपन्यासों को याद आप इस तरीके से कर सकते हैं, दस दस साल का गैप, 1941 पहला, 1951 दूसरा और 1961 तीसरा। तो इस तरीके से भी इनको क्रम वाइज आप याद कर सकते हैं। चलिए अब हम देख लेते हैं जो Shekhar ek jivani है उस पर देख लेते हैं, क्योंकि ये हमारे पाठ्यक्रम में भी शामिल है। अक्सर जो प्रश्न पूछा जाता है वो इसी तरीके से ही पूछा जाता है।
कि जो उपन्यास है उसकी विषय वस्तु क्या है, ठीक है, वो किस शैली में लिखा गया है और कितने भाग हैं, कौन उसके प्रमुख पात्र हैं और केंद्रीय भाव क्या है, ये सारी चीज़ें पूछी जा सकती हैं परीक्षा में। तो देखिए यहाँ पर हमने सारी चीज़ें डिस्कस करने की कोशिश की है। सबसे पहले कि ये पूर्व दीप्ति या फिर फ्लैशबैक शैली में लिखा गया उपन्यास है। तो पूर्व दीप्ति से हम क्या समझते हैं, देखिए अपनी अतीत की स्मृतियों को याद करते हुए जब व्यक्ति कुछ लिखता है तो उसको क्या कहा जाता है, पूर्व दीप्ति शैली कहा जाता है। तो देखिए पूर्व दीप्ति शैली में लिखी गई कहानी भी प्रमुख है। कौन सी कहानी है, चंद्रदत्त शर्मा गुलेरी की उसने कहा था कहानी, जो 1915 में उन्होंने लिखी थी, वो भी क्या है, पूर्व दीप्ति शैली में लिखी गई है। तो ठीक वैसे ही पूर्व दीप्ति शैली में ही लिखा गया उपन्यास शेखर एक जीवनी भाग एक या भाग दो जो भी है, है ना, वो भी किस में है, पूर्व दीप्ति शैली में लिखा गया है। तो इसमें क्या होता है कि जो शेखर है वो अपने जीवन के अंतिम क्षणों में क्या है, अपने पूरे के पूरे जो जीवन है उसको याद कर रहा है कि उसने कौन सी चीज़ें की हैं और कैसा उसका जो जीवन था उसको वो पूरा का पूरा क्या कर रहा है, एक तरीके से स्मरण कर रहा है और उन्हीं चीज़ों को क्या है पाठकों के समक्ष अज्ञेय के द्वारा रखा गया है। क्लियर है ना। तो ये मनोवैज्ञानिक उपन्यास है, है ना, मनोविश्लेषणवादी उपन्यास है ये। देखिए इसके दो भाग प्रकाशित हुए, ये मैंने पहले भी बता दिया। पहला है उत्थान, दूसरा है संघर्ष। तो पहले में क्या होता है, देखिए इसके चार भाग हैं, चार ही दूसरे के भाग भी हैं आगे, ठीक है। तो उत्थान में देखिए कौन कौन से हैं, उषा और ईश्वर। तो ये भी बहुत ज़रूरी है याद करना, हो सकता है इनके क्रम पूछ लिया जाए तो परीक्षक किस तरीके से परीक्षा में पूछा पूछा पूछेगा ये कोई नहीं जानता है, तो इसलिए हमें क्या है इनको याद करना ज़रूरी है। देखिए पहला है उषा और ईश्वर, बीज और अंकुर, प्रकृति और पुरुष, पुरुष और परिस्थिति। तो ये चार भाग किसमें है, उत्थान में है। अन्य जो चार भाग हैं देखिए, पुरुष और परिस्थिति दूसरे के, बंधन और जिज्ञासा, शशि और शेखर, धागे रस्सियां और गुंजर। तो ये चार क्या हैं, ये दूसरे जो संघर्ष हैं उस भाग के उपभाग हैं आगे। क्लियर है। तो दो भागों में प्रकाशित है, कब है, 1941 और 1944, तो ये भी याद रखना है। उसके बाद आता है कि इसमें है क्या चीज़ वर्णित। देखिए शेखर की किशोरावस्था और बाल मनोविज्ञान का इसमें क्या है चित्रण है कि जो बाल मनोविज्ञान है तभी तो ये मनोवैज्ञानिक है, है ना, मनोविश्लेषणवादी उपन्यास है। और उसकी जो किशोरावस्था में उसके मन में जो उठने वाले भाव हैं उनको क्या किया गया है, चित्रित किया गया है कि इसमें पूर्व द्वितीय शैली में, ठीक है ना। और साथ ही साथ वो क्या है, उसमें विद्रोही स्वर है, क्रांति का उसमें स्वर है, प्रेम प्रेम या प्रणय की भावना भी इस उपन्यास में देखने को मिलती है जो शेखर के माध्यम से हम पढ़ते हैं, ठीक है ना। तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जो शेखर एक जीवनी के उपन्यास में है। और उपन्यास का जो केंद्रीय भाव है देखिए वो क्या है, स्वातंत्र्य की खोज है कि वो स्वतंत्रता पूर्वक जीवन जीना चाहता है शेखर। इसीलिए कहा गया कि इसका जो केंद्रीय भाव क्या है वो स्वातंत्र्य की खोज है। तो ये था इसकी थोड़ी सी इंट्रोडक्शन कि शेखर एक जीवनी में कौन कौन सी चीज़ें वर्णित हैं। अब हम देख लेते हैं कि इस शेखर एक जीवनी के लिए अज्ञेय ने क्या कहा है और अन्य जो आलोचक हैं वो क्या कहते हैं। तो देखिए जो अज्ञेय हैं वो क्या कहते हैं कि शेखर की खोज जो है वो अंतोतगत्वा स्वतंत्रता की खोज है। तो कैसी है देखिए, स्वतंत्रता की खोज है, इसीलिए हमने कहा था कि इसका जो केंद्रीय भाव है वो क्या है, वो स्वातंत्र्य की खोज है, है ना। तो आलोचकों ने इस उपन्यास की जो आलोचना की है वो की है प्रकाशमान पुच्छल तारा कहकर। तो देखिए आलोचक क्या कहते हैं इसको, प्रकाशमान पुच्छल तारा। तो हो सकता है परीक्षक इस तरीके से परीक्षा में पूछ ले कि प्रकाशमान पुच्छल तारा कहकर किस उपन्यास की आलोचना की है, तो वो है अज्ञेय का उपन्यास शेखर एक जीवनी। क्लियर है। आगे आता है कि कहा जाता है कि शेखर एक जीवनी पर रोमिया रोला के ज्यां क्रिस्टोफ का स्पष्ट प्रभाव है। तो रोमिया रोला का ये ज्यां क्रिस्टोफ, उसका क्या है, स्पष्ट प्रभाव दिखता है किस पर, ये शेखर एक जीवनी पर। तो ये बात स्वयं शेखर सॉरी अज्ञेय ने स्वीकार की है, जो उनका आत्मनेपद एक समीक्षा है उसमें उन्होंने स्पष्ट ये बात की है कि वो क्या है, उनका एक तरीके से वो ऋणी है किसके, रोमिया रोला के। क्लियर है ना। तो ये बात हो गई शेखर एक जीवनी के बारे में, क्या आलोचक कहते हैं, क्या जो है अज्ञेय मानते हैं, है ना, और किससे प्रभावित होकर इन्होंने ये रचना रची है। अब हम देख लेते हैं इसके जो प्रमुख पात्र हैं। तो देखिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं उपन्यासों के पात्र, कई बार परीक्षा में पूछ लिया जाता है कि कौन सा पात्र किस उपन्यास का है, तो हमें इनकी भी जानकारी होनी चाहिए। तो देखिए इसके जो प्रमुख पात्र हैं, शेखर, जिसके इर्द गिर्द ही पूरा का पूरा हमारा कथानक, हमारी जो कथा वस्तु है वो चलती है। तो ये मुख्य पात्र है, कहानी का एक तरीके से नायक हम इसको बोल सकते हैं, है ना, बंधनों से मुक्ति की चाह रखने वाला। तो देखिए पहले ही बोल दिया कि स्वतंत्रता की खोज है, तो इसीलिए ये क्या है कि बंधनों में बंद कर नहीं रहना चाहता, है ना, और विद्रोही स्वभाव का व्यक्ति है कौन, शेखर। उसके बाद आते हैं सरस्वती, जो शेखर की क्या है, बहन है, उसकी प्रेरक है और गुरु है, किसकी, शेखर की। फिर आता है शारदा, जो एक मद्रासी लड़की है, चंचल स्वभाव की है और शेखर को आकृष्ट करने वाली है, मतलब शेखर उसकी ओर आकर्षित होने लगता है। और इसके अलावा जो शशि है वो शेखर की क्या है, मौसेरी बहन है, शेखर उसकी ओर आकर्षित होता है और संघर्ष से जूझने वाली बहादुर नारी पात्र है। तो देखिए जो शशि और शेखर हैं इनके बीच में हालांकि एक रिश्ता है, वो उसकी मौसेरी बहन है, लेकिन जो हम ये उपन्यास पढ़ते हैं इसमें कुछ अलग ही चीज़ नज़र आती है, ना वो भाई बहन ना वो पति पत्नी, वो एक अलग ही रिश्ते को, मतलब स्वतंत्रता पूर्वक जीवन जीना चाहते हैं। ये क्या है इस उपन्यास में बताया गया है। तो इसी के आधार पर हम कह सकते हैं कि ये क्या है, एक तरीके से मनोवैज्ञानिक उपन्यास है। गौण पात्र हैं देखिए इसमें शेखर की माँ है, मणिका है, शारदा, शांति, मदन सिंह, सावित्री, मुसीन रामजी। तो ये कुछ एक गौण पात्र हैं जिनके सहारे हमारी कथा वस्तु जो है वो उपन्यास की आगे चलती रहती है। तो ये प्रमुख पात्र थे, गौण पात्र थे इस उपन्यास के। हो सकता है इनमें से पूछ लिया जाए तो हम इसमें ज़्यादा पात्र नहीं है, इनको हमें सिंपली क्या करना है, याद कर लेना है, ठीक है।
अब हम देख लेते हैं इसकी सारांश या इसकी समीक्षा के बारे में थोड़ा सा। चलिए मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ कि क्या चीज़ इस उपन्यास में है। बाकी संपूर्ण अगर आपने इस चीज़ की जानकारी लेनी हो तो आपने क्या है, अपना जो पूरा का पूरा उपन्यास है, हालांकि हमारे पाठ्यक्रम में जो शामिल है वो भाग एक ही है इस उपन्यास का, तो एक बार आप उस उपन्यास को ज़रूर पढ़ लीजिएगा, या फिर जो उसके महत्वपूर्ण बिंदु हैं उनको हमें पढ़ना ही पड़ेगा, तभी हमें ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ आएगा। हालांकि सिर्फ यहाँ पर इतना है कि प्रश्न जिस तरीके से बनते हैं हमने वैसे ही बताने की कोशिश इस वाले लेक्चर में की है। तो चलिए इसका सारांश देख लेते हैं कि क्या है। कहते हैं कि ये उपन्यास शेखर नाम के पात्र के जीवन पर आधारित है। इसे जीवनी प्रधान मनोवैज्ञानिक उपन्यास कहा जा सकता है। तो देखिए इस उपन्यास को क्या कहा जा सकता है, जीवनी प्रधान मनोवैज्ञानिक उपन्यास। मनोवैज्ञानिक मतलब मन का विज्ञान, एक तरीके से मन में क्या चल रहा है, मन मस्तिष्क में उसके, ठीक है, शेखर के, इन सारी चीज़ों को उन्होंने क्या किया है, अज्ञेय ने अपने उपन्यास में रखा हुआ है, मतलब उनको वर्णित किया है उन्होंने, इसलिए उसको मनोवैज्ञानिक उपन्यास कहते हैं। उसके मन में उठने वाले अहम, काम और भय जैसी भावनाओं को क्या किया है उसने अज्ञेय ने चित्रित किया है। ठीक है, इसमें शेखर मृत्यु से पूर्व अपने जीवन की स्मृतियों को याद करते हुए उन घटनाओं का काल्पनिक साक्षात्कार कर रहा है जो पहले घटित हो चुकी हैं। तो देखिए इसी के आधार पर ही इसको क्या कहा गया है, पूर्वदीप्ति शैली में लिखा गया उपन्यास कहा गया है, क्योंकि शेखर मृत्यु से पहले क्या है, अपने जीवन की यादों को याद कर रहा है और उन घटनाओं का काल्पनिक साक्षात्कार कर रहा है। मतलब कल्पना में खोकर क्या है, उन तरीके से उन चीज़ों से क्या कर रहा है, वो एक तरीके से सामना कर रहा है, मतलब उनको याद कर रहा है। ठीक है, इसमें शेखर के बचपन से लेकर फांसी के तख्ते पर आने तक की समस्त घटनाओं का वर्णन मिलता है। देखिए उसको क्या हो रही है, फांसी हो रही है, और बचपन से लेकर के फांसी तक की जितनी भी घटनाएं हैं उनका है वर्णन इसमें मिलता है। शेखर की ईश्वर के प्रति अनास्था, भयावह वस्तु को देखकर घबराना, ईश्वर के अस्तित्व के बारे में परिवार के सभ्य लोगों से पूछताछ, माँ के प्रति घृणा आदि बातों की घटनाओं का वर्णन इसमें किया गया। तो देखिए यहाँ से ही हमें पता चलता है कि शेखर किस तरीके का इंसान है, उसकी भगवान के ऊपर कोई आस्था नहीं है, वो भयावह वस्तु को देखकर घबरा जाता है, ईश्वर के प्रति अस्तित्व के बारे में परिवार के सभ्य लोगों से वो पूछता है, है ना, वो एक अटपटे से प्रश्न करता रहता है वो कि इस पर इसको मार भी पड़ती है। तो माँ के प्रति घृणा आदि बातों की घटनाओं का इसमें वर्णन देखने को मिलता है। तो इसके आधार पर यह कहा जा सकता है कि ये क्या है, पूरा का पूरा मनोविज्ञान को समझने की कोशिश करता है, है ना, तो इसलिए इसको मनोवैज्ञानिक उपन्यास कहा जाता है। आगे देखिए कि अज्ञेय ने शेखर के व्यवहार को कैसे गढ़ा है। देखिए मनोवैज्ञानिक फ्रायड का जो मनोवैज्ञानिक आलोक है उसकी जो तीन प्रवृत्तियां हैं, तो हो सकता है परीक्षा में ये पूछ लिया जाए कि कौन सी तीन प्रवृत्तियां हैं मनोवैज्ञानिक की जो फ्रायड के अनुसार है, तो यह है काम, अहम और भय, जो मैंने पहले ही आपको बता दिया था। तो इसी के आधार पर अज्ञेय ने उसके व्यवहार को गढ़ा है या उसके चरित्र को एक तरीके से गढ़ने की कोशिश की है। काम, काम वासना मतलब अहम, अहंकार और दूसरा भय, है ना, ये चीज़ें, इन तीन चीज़ों के आधार पर। तो शेखर जन्म से ही विद्रोही स्वभाव का रहा है। उसका विद्रोह समाज में व्याप्त रूढ़िगत मान्यताओं और परंपराओं के प्रति है। तो देखिए ये बात भी मैंने आपको बहुत पहले ही बता दी थी कि जो शेखर है वो क्या है, इस उपन्यास का केंद्रीय भाव भी वही है कि जो समाज में व्याप्त रूढ़ियाँ हैं और मान्यता हैं उनको वो क्या करता है, एक तरीके से विद्रोह करता है उनके प्रति। समाज के प्रति नियमों के भीतर अपने व्यक्तित्व का गला घोंटने की तैयारी नहीं, गला घोंटने को तैयार नहीं है। तो देखिए जितने भी नियम बने हैं समाज में, वो क्या करता है कि उनसे अपने व्यक्तित्व का गला नहीं घोंटना चाहता, वो स्वतंत्र और आज़ाद तरीके से जीना चाहता है। शेखर ईमानदार एवं जिज्ञासु व्यक्ति के रूप में प्रस्तुत है। अहम भाव की प्रबलता है तथा उसका व्यक्तित्व काम भावना से परिचालित है। काम भावना से तो वो प्रचालित है ही है, तभी तो वो अपनी मौसेरी बहन की ओर ही आकर्षित हो उठता है, है ना, और उससे पहले वो किसी दूसरी स्त्री के ऊपर भी आकृष्ट होता है। ठीक है, वह समाज के एक ऐसे व्यक्ति का प्रतिनिधित्व करता है जो स्वतंत्र रहना चाहता है, अपने अहम की पुष्टि करना चाहता है और मन में उठे प्रश्नों का समाधान करना चाहता है तथा प्रेम चाहता है। तो यही चीज़ें मैंने आपको पहले बता दी थी कि उपन्यास की जो विषय वस्तु है वो इन्हीं चीज़ों के इर्द गिर्द ही घूमती है। और आगे अब हम देख लेते हैं कि क्या है इसमें। अज्ञेय ने शेखर की गूढ़तम जो प्रवृत्तियों को चित्रित करने के लिए सूक्ष्म और कलात्मक प्रयोग किया है। तो देखिए किसी के मन की चीज़ों में, मन में जो चीज़ें चल रही हैं उनको कैसे एक साहित्यकार उकेरता है, ये चीज़ हमें अज्ञेय के इस उपन्यास में देखने को मिलती है और ये बखूबी उन्होंने निभाया भी है इसको अच्छे से। ठीक है, उन्होंने शेखर के पात्र को फांसी जैसी विकट परिस्थितियों में अतीत के जीवन को जीने की प्रेरणा देकर उसे सफल बना दिया है। तो देखिए एक व्यक्ति को क्या है, फांसी लगने वाली है, उस क्षण वो ऐसी चीज़ें सोच रहा है जो उसके साथ घट चुकी हैं और उन चीज़ों को ठीक वैसे ही प्रेजेंट करना ये लेखक की सबसे बड़ी क्या है एक तरीके से उनकी काबिलियत को दर्शाता है, है ना। शेखर के स्वप्न के मनोविश्लेषण द्वारा उसके भूतकाल के जीवन, वर्तमान जीवन तथा भविष्य के जीवन की दिशा को समझाता है। तो देखिए ये मनोविश्लेषणवाद है। इस स्वप्न के द्वारा ही पाठक शेखर के समस्त जीवन के बारे में जानकारी प्राप्त करता है। जो जो भी चीज़ें अभी हो रही थी उनके द्वारा ही हम क्या कर सकते हैं कि उसके समस्त जीवन के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं कि वो किस स्वभाव का रहा है। आगे देखिए, मृत्यु, अहिंसा, स्वतंत्रता और प्रेम पर विचार करते हुए शेखर के व्यक्तित्व की गुत्थियों को सुलझाया गया है। अहम भाव, भय तथा नारी पुरुष से जुड़ी काम वर्जनाओं को उपन्यास में इस प्रकार पिरो दिया है कि वह अलग से जुड़े हुए नहीं लगते। तो देखिए ये जो सारी चीज़ें हैं, इन चीज़ों को किस तरीके से ऐसे पिरोया गया है उपन्यासकार के द्वारा कि ये हमें लगता है कि ये उपन्यास के साथ ही जुड़ी हुई हैं, है ना, वो अलग से नहीं लगती हैं हमें। मतलब जो चीज़ घट रही है उसको उन्होंने क्या किया है, वैसे ही वर्णित करने की कोशिश की गई है, ठीक वैसे ही जैसे वो हुई हैं। तो ये था इस उपन्यास का थोड़ा सा सारांश या इसकी समीक्षा, या यूँ कहें कि इसको हमने एक तरीके से कम शब्दों में बताने की कोशिश की गई है कि इसमें क्या चीज़ें हैं उपन्यास में। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।